जै शनी देव मैं हूँ गुरू रजनीश रिशी शनी पीठ मंदिर सोले भटा चौबिस इस्त पटिल नगर नई दिल्ली से आज आप सभी के समचों उपस्तित हुआँ कुमराशी वाले बच्चों का युवक युवतियों का पड़ाई दिखाई में किस परकार से मन लगाया जाए उनको किस परकार से फेल होने से रोका जाए उनके किस परकार से केरियर को एस्ट्रोजी यानि की जोतिश की मदद से टॉप लेबल तक पहुँचाया जा सके उसमें एस्ट्रोजी या जोतिश विज्ञान आपकी किस तरीके से मदद कर सकता है आज मैं उसकी आपसे डिटेल में चर्चा करूँगा मेरा नाम हरे कृष्ण है मैं बहुत गरीब वहर से बिलन करता हूँ मेरा एके लेड़का है वो स्कूल में पढ़ता है तो पढ़ाई में बहुत ज़्यादा ही कमजूर था तो मैं चारो तरफ से परिशान हो गया था लास्ट में मैं उखला फैस्वान से जो ना किसी ने बताया मेरे वो कि आप जाईए गुरुजी के पास तो गुरुजी के पास मैंने आया तो गुरुजी ने मुझे सला दिये सारे कुछ जो ना देखे चानमीन करने के बाद मुझे सला दिये कि एक आंगुठी पहना दो इसको तो गुरुजी से मैंने जो है एक आंगुठी लेकी लिर्का को पहनाया पहनान के बाद जो ना उसकी जो पहले आगोठी से पहले जो मन नहीं लगता था पड़ाई में उसके वांद धिरे धीरे बहुत मन लगने लगा और पड़ाई में बहुत ध्यां दिया था दिन पढ़ाई किया उसने और 10 तैंत में जौना टब मारक लाकरी हमें भहुत खूश कर दिया ये सब हम बावा जी की आवारी है और बावा जी की कुर्पा है सनी महाराजी की बहुत बड़ा अमारे प्र कुर्पा है त終sca क्यों कि प्रें के लिए देड़ा जोन्29 आपके पास दूसरा आपको बनाना पड़ेगा इसलिए आप 12 क्रास से पहले, 2-3 महीने पहले की 5 महीने पहले आके आगोठी ले ले लना ज़रू तो हमने दुबारा बाबाजी के पास आये दुबारा आगोठी बनवा रहे हैं और सनी महाराजी की कुलपा से और बाबाजी की कुलपा से हमारे लेका टॉब मार्क रखें 12 में बस यही मैं सब को बताता हूं अगर आपको कोई दिकत है घर में हो बच्चे का पढ़ाई का हो किसी का भी हो तो बाबाजी से जरूर संपर्केजिए इसमें कोई दोराई नहीं है कोई सब वाली बात हुए जय सनी महाराज की जोई आपका जो नाम है जिस नाम से आप समाज में सबस्यादा पुकारे जाते हैं उस नाम का प्रथम अच्छर इसकी पर आ रहे इन अच्छरों में से किसी एक अच्छर से प्रारम बोता है तो आप कुम्ब राशी के विरती हैं कुम्ब राशी के बालक हैं कुम्ब राशी के युव जूव की है मैं अपनी चोटे बेटे की बात कर रहा हूँ जो इस समय साड़े तेश लाक है और पचास लाक से अधिक के पैकेज पर किसी सौफ्वियर कमपनी में software engineer है तो वो 12th के exam में उसने जो पेपर attempt किया था वो 90 नंबर का attempt किया था 12th की exam में CBSC के जब उसने 90 नंबर का पेपर attempt किया हमें कोई प्रॉलम नहीं थी हम उसे पढ़ने लिखने वारे में बिल्कुल वरीड नहीं थे क्योंकि उसके सारा फोकुस IIT के उसको crack करने का था और वो IIT में 701 यानि 701 रेंक लेकर final की बात कर रहा हूं साहिए IIT के second exam में, main exams में दो exam होते हैं एक first होता है, एक second में second की main की बात कर रहा हूं तो main में उसकी जो rank बनी, final rank जो उसे बहुते हैं वो 701 बनी तो उस rank के साथ उसने clear किया, तो जब result आया 12 का, तो हम सबी हरान थे, क्योंकि उसके marks 90 नहीं थे, marks 95, कितनी हरानी की बात है, तो इस प्रकार से भी हमने प्रभू के चमतकार को, इस पूजा के चमतकार को, इन रतनों के चमतकार को, अपनी जिद्दगी में गुजरते हुए और ये एक बार नहीं, बीसियों बार देखा है, तो आपसे यही कहना चाहूऊगा, कुमराशी जालो, शनी देखता के लिए नीलम रतन, सुकुर देखता के लिए हीरा या उसका अपुर रतन, और बुद्ध देखता के लिए पन्ना रतन की अम्गु की मंतिसित 15%, जागरत करा कर अवश्य धारान करनी चाहिए अगर आप अपने हातों में प्रॉपर तरीके से और इन सबी का कलर कॉंबिनेशन होता हर एक कलर हर एक किसी को सूट नहीं करता बेंड बजा देगा उल्टा फाइदे की जगे नुखसान हो जाते हैं तो किसी ज्यानी विद्वान व्यक्त करके या स्वेम आप 16 बटा 24 शनी पीठ मंदर इस्ट पटेल नगर नई दिल्ली आकर सुबह 11 बजे से लेकर शाम को 6 बजे तक हम से स्वेम आकर मिल सकते हैं और अपनी किसी भी प्रकार की समस्या का चाहे वो शादी से संबन देतों पड़ाई लिखाई से संबन देतों भी मारी से संबन देतों या किसी अन्य प्रक्स चीजों से संबन देतों प्रे महुबत शादी ना हूँ पाने से तलाख से संबन देतों बिना किसी जग जग प्या कर हमसे सला ले सकते हैं और हमारी एस्टोलोजी की सला से हमारी जोतिशी प्रामर्श से हमारे जो 33 वर्ष का इस लाइन का अनुबवे उसका लाव उठाकर अपनी जिन्दिकी को सजा और सवार सकते हैं और हमारे पास आने वालों में आप अकेले नहीं हैं 133 देशों से विविन देशी और विवेशी लोग स्वेम यहां चल कर समय समय पर हमसे मिलने हमसे परामर्श करने आते रहें जिसमें 78 साल के विशप भी हैं विशप यानि किसी चर्च में जो फादर बनने के जब कोई 25 साल तक फादर बना रहता तो उसके बाद उनको बिशप बनाया जाता है उस रेंक के लोग भी हैं बड़ी बड़ी 75 साल की जैन साधवियां भी हैं और बाकी सब पीछे ग्रह राज्य मंतरी MP, MLA, कांसलर्स, बिजनिसमें, बिजनिस ताइकून जिसमें यंगेस्ट बिलिनर आफ साउट अफरीका भी शामिल हैं ऐसे लोग समय समय पर आते हैं और हमसे जोतिशी परामश्क के माध्यम से लाब उठाते हैं या वीडियो कॉल पर चर्चा करके या इमेल के माध्यम से या हमारी मुबाईल एप एस्टोलोजी भाई गुरू जी से या हमारी वेबसाइट www.shanidev.yes पर जाकर हमसे संपर्क करते हैं और हमारी जो एस्टोलोजी का ग्यान है उससे फाइदा उठाकर अपनी जीवन में सुख़द अनभाव को प्राप्त करते हैं लाब उठाते हैं अभी रिसेंटली जो लास्ट हमें पीछे दस पंदरे दिन पुरानी बात कहूँगा है लगवग हमारे द्वारा हेल्प करने से न सर्फ एक बच्ची का केरियर बना वो बच्ची आज राजिस्थान गवर्मेंट में लेक्चरर की पोस्ट पर स्लेक्ट होई है जिसे अभी अभी तक कुछ भी हासिल नहीं था छोटे से एस्ट्रोजिकल कंसल्टिशन प्लस कुछ अंगुठिया पहनाने से साथी साथ हमने उसके फाइदर को वाइदा किया था कि इसी अंगुठियों से इसकी शादी भी हो जाएगी तो अभी जब कि उसकी पोस्टिंग नहीं हो पा तो इसी प्रकार से आप भी अपने जीवन में छोटे छोटे परामर्श के द्वारा अपने जीवन में लाब उठा सकते हैं अपने और अपनी बच्चों को फेल होने से बचा सकते हैं उनके केरियर का लव निर्मान कर सकते हैं उनके प्रमोशन को जो उनका ड्यू प्रमोश सकते हैं तो आप एक ही चीज का ध्यान रखना है ये रत्नों की अंगुठियां अगर मंत्रसिध, प्राण पतिष्टित और जागरत नहीं हैं तो ये रत्नों की अंगुठियां आपको कभी भी फाइदा नहीं पहुचाएंगी और इनको मंत्रसिध, प्राणपतिस्थित और जागरत वही व्यक्ति कर सकता है जिन्होंने अपनी मंत्र साधना के बल पर इन मंत्रों को सिद्ध किया हो मेरी अपनी जो है वो 33 वर्ष की मंत्र साधना है तो उस साधना के बल पर ही मैं आपको जो रतनों की अंगुठिया प्रदान करता हूं तीन दिन उनकी पूजा करता हूँ उनको मंत्र प्राण पतिस्ट जागरत करता हूँ तब जाकर मैं उनको आपको या तो भेजता हूँ या सुएम अपने हाथों से आपको धारन कराता हूँ वो भी मंत्रों के साथ जो व्यत्ति घर बैठे पूरी दुनिया में कहीं भी मेरे द्वारा मंत्र सिद्ध की गई किसी भी रतन की अंगुठी को घर बैठे प्राप्ट करना चाहते हैं तो बिना किसी जिज़त के स्क्रीन पर आ रहे हैं नंबरों पर या हमारी वेबसाइट पर या हमारी मुबाइल एप एस्टोलोजी वाई गुरूजी पर आकर वीडियो कॉल के माध्यम से परस्नली मिलकर फोन कॉल के द्वारा इमेल के द्वारा लाब उठा सकते हैं और अपने जीवन में सुधार ला सकते हैं आज के लिए वस इतना ही जैशनी देव झाल के द।